क्या पवन और रवि किशन ने जो मुहिम चलाई है उस पर फिर गया है पानी? जी हाँ, इस तरह की खबरों पर मोहर लगती जा रही है। आपको बता दें कि अब ट्विटर पर शक्तिमान और भीष्म पितामह का किरदार निभाने वाले कलाकार मुकेश खन्ना ने ट्विटर पर एक ट्वीट किया है, जिसके बाद बवाल मच गया है। आपको ये बता दें कि इन दिनों भोजपुरी के कुछ बड़े कलाकार हैं जो अश्लीलता का दाग भोजपुरी से हटाना चाहते हैं। मुकेश खन्ना ने जो कहा है उसके बाद उनकी तारीफ हो रही है, उनके सपोर्ट में बहुत सारे लोग आए हैं। लोग ये तक कह रहे हैं कि मुकेश खन्ना ने ये जो बात कही है वो सबसे सटीक कही है। आइए पहले हम आपको बताते हैं कि मुकेश खन्ना ने ऐसा क्या कहा जिसके बाद भोजपुरी शर्मसार हो गई। भोजपुरी को अश्लील भाषा का दर्जा प्राप्त हुआ, ये किसी और के लिए कारण नहीं है, सिर्फ यहाँ काम कर रहे एक्टरों के कारण है, जिनके वजह से इस भाषा को मिला है अश्लील भाषा का दर्जा। अगली बार से इन्हें जूतों से मारे ताकि भोजपुरी को अश्लील भाषा का दर्जा ना मिले। क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में? हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। भीष्म पितामह का किरदार निभाने वाले मुकेश खन्ना ने बहुत बड़ी बात कही है, वो भी ट्विटर पर, और लोग इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। साथ ही साथ ये कह रहे हैं कि आज जो भी भोजपुरी की दुर्गति हुई है वो इन्हीं अश्लील कलाकारों की वजह से हुई है, जिन्होंने अश्लीलता भोजपुरी के नाम पे परोसी है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिए।